जिनके पीछे हज़ारों हज़ारों लोग है अगर ये एक हो जाए तो ही तुस्तान की सर्कावर को जो हमारे संत और रिष्यों अर्मुनी जी सुन्टेशों को लगा एठे उसकी पूर्ती हो जाए मेरे मित्रों मेरे साथियों अभी बहुत अच्छे-च्छे ये मंध्थन चि रखें संतों ने भी चाहर रखें राजनितिक लोगों। जो ये कहना चाहता हो मैं इस परभीन के अंदर You 52,58वान को पहचाच जाएगा उस दिन वालमी की समाज का कब्द्हां अपने हाफ होगा। ऑज हम लोग हम दूसरों को नधा मानते हैं। ये सोरा चीवन का सर किसी के आगे नहीं जुका है तो अपने समाज के आगे, संतों के आगे जुका है और मैं ये कहना चाहता हूँ कि भारत के लोगों आपको किसी की जरुवत नहीं है अगर जरूवत है तो मर्यादा की जरूवत है और इस मर्यादा को कोई बचा सकता है तो भारत के महान संथ बचा सकते हैं ये संथ संथ स्वामी ये तपस्वी लोग ये रिशीमूनी लोग ये वो लोग है जोनोंने हमेशा भारत की अखंड़ता को आगे बढ़ाया है आज हम बहुत बहुत शुक्रिया दा करता हो मेरे सामने मादे संगमनाथ महराजी वालियों की साहब आपसे इस पर्ट्रूप से कहना चाहता हो कि हिंदुस्तान के जो पड़ा लिखे सिछित लोग है जो राजमितिक लोग है मैं भी एक राजमितिक पार्टी से आता हो उसका जिकर नहीं करता और शुरो और उस राजमितिक पार्टी में भी बहुत ही बहुत ही मैं पुल्पत पर हो मैं ये कहना चाहता हो मुझ जैसे लोगों को अगर कोई प्यक्ति अपने जंटे के तरे ला सकता है तो ये पिस्दुवाल्वी की भरूंस अला सकती है मैं आपका बहुत लमन करता हूँ जा भी आपका हुकम होगा ये सरकार अंदे बैरों की सुरकार है ये सरकार बलितों के अर्दालितों के विकास के उत्थान के लिए नहीं है मांगने से तो भीक भी नहीं मिलती अधकार चीनने पड़ते हैं और चीनने के लिए संगर्ष करना पड़ता है और आज आपने संगर्ष की बेला में यहां पर बुगल बजा दिया है यह महादवाओं का, संतों का, मफशामियों का संखना दो रहा है और इसके बाद भी, अगर मौती संतार की, अगर नीद नहीं खुदी तो हम यह चेलेंज के साथ कहते हैं कि आने वाले बक्त में, आन्मी की समाज का बच्चा-बच्चा अपनी यह के लहु का कत्रा पादेगा और इनको जो आलिसान महलों में सो रहे हैं आलिसान कोठियों में रह रहे हैं चैंसे रहने नहीं देगा क्यों नहीं रहने देगा क्योंकि आप और हम सब जालते हो इस बारत में सच्चा बाक्त अगर कोई है इस बारत का सच्चा सिवक कोई है तो बाल्वी की समाज है आज हमारा समाज अगर यह संकल अपने ले कि जो चाडू से हम मलबूत रुठाते हैं वो चाडू में एकता है वो सीख बदी हुई है जिस दिन बाल में कि समाज एक हो गया यह थे देश के अंदर जो यहाँ पर भारत को चलाते हैं अपने कोठियों में सोरी नहीं पाएंगे इनी सब्दों के साथ मैं आफसर गुरू जनों का आपने मुझे वालियों की संगन हसाथ बोलने का बता दिया आज अलिगर में बहुत बड़ी घटना हो गई थी मैं तमाम तुभानों को चीरता हुआ आपके बीच में आया हूँ और ऐसे ही नहीं बोलना हूँ वालमी की सम समांच के लिए अब आलमी की समांच के मंदर के निर्मान के लिए राचतानों ने सेतानों थी तिंसो पंदर से गोड़ी अगर आहुतों मैं बनाति जबड़ ख्ली उप जा एक सभान अक्म गोले रहुता नाम आता है RSS के लोगों ने अलीगड के अंदर वालवी की मंदिर अचलतुराव है जेम नगरी है उसमें आज तक नहीं बनने दिया था इसाब के खादिम ने आपके सेवक ने आपके बच्चे ने आपके ठापे और विसाल वालवी की मंदिर बनाया है और उसका मुझको इन ने उते ये आपका बेटा आपके सामने बोल रहा है और मैं ये एलान करता हूँ कि भीस वालवी की धरंग संसत के महागुरों आप आवाज को जो चाहोगे इस हिंदुस्तान में वो होगा ये बालवी की बीर ये बालवी की सेरा ये बालवी की महाबीर लोग चेंशनी जिनी में आग लगा देंगे ये एलान करता हूँ जिनी सब्दों के साथ मैं एक शेर के साथ अपड़ी बात को प्राम देता हूँ तलवारों की चाहों में ये नोजवानों आपके लिए है ये बालवी की समाज के हमारे सम्मारिक गिरांथिकारी साथियों के लिए है कि तलवारों की चाहों में बीरों की जवानी पलती है और दास सोर मुर जाता है जिस सोर जवानी मुरती है जिस सोर जवानी मुरती है जे अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंड़ी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूरें ताकि सबी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले